नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Chemical Branch में। सब्जेक्ट है यूनिट ऑपरेशन और चैप्टर का नाम है convection और आज का टॉपिक है ड्रॉप वाइज कंडेंसेशन और फिल्म वाइज कंडेंसेशन। आज की इस वीडियो में हम इन दोनों के बारे में जानेंगे और इन दोनों के बीच में क्या अंतर है इसको भी हम समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम बात कर लेते हैं कि कंडेंसेशन इसका मतलब क्या होता है। इसका मतलब होता है किसी वेपर का लिक्विड स्टेट में बदल जाना। सबसे पहले आपको मैं ये बताऊंगा कि ड्रॉप वाइज कंडेंसेशन क्या है। जब सैचुरेटेड वेपर किसी कोल्ड सरफेस जिसका टेम्परेचर कम होता है के कांटेक्ट में आती है और कंडेंस हो जाती है। अगर इस दौरान सरफेस गीली नहीं होती बल्कि सरफेस में ड्रॉपलेट्स फॉर्म हो जाते हैं या फिर आप कह सकते हैं ड्रॉपलेट्स इकट्ठा हो जाते हैं, तो इस तरह के कंडेंसेशन को हम कहते हैं ड्रॉप वाइज कंडेंसेशन। और अगर बात करें फिल्म वाइज कंडेंसेशन की, तो जब सैचुरेटेड वेपर किसी कोल्ड सरफेस जिसका टेम्परेचर कम होता है के कांटेक्ट में आती है और कंडेंस हो जाती है, अगर इस दौरान सरफेस पूरी तरह से गीली हो जाए और कंडेंसेट कॉन्टिन्यूस फिल्म फॉर्म करे जिससे पूरी सरफेस ढक जाए, तो इस तरह के कंडेंसेशन को हम कहते हैं फिल्म वाइज कंडेंसेशन। दोस्तों अब सवाल ये बनता है कि कंडेंसेट इसका मतलब क्या है। तो देखिए, जब भी कंडेंसेशन की प्रोसेस होती है और जो वेपर हमको लिक्विड की स्टेट में प्राप्त होता है उसे हम कहते हैं कंडेंसेट। अब इस डायग्राम को देखो, एक है ड्रॉप वाइज का, दूसरा वाला है फिल्म वाइज का। तो जब ड्रॉप वाइज कंडेंसेशन होता है तो जो हमको कंडेंसेट प्राप्त होता है वो ड्रॉप के रूप में प्राप्त होता है। वहीं पर जब फिल्म वाइज कंडेंसेशन होता है तो जो हमको कंडेंसेट प्राप्त होता है वो फिल्म के रूप में प्राप्त होता है। दोस्तों अब हम जानेंगे कि ड्रॉप वाइज कंडेंसेशन और फिल्म वाइज कंडेंसेशन के बीच में क्या डिफरेंस है। प्रैक्टिकल, एग्ज़ाम और जॉब इंटरव्यू में यहीं से सवाल पूछे जाते हैं, तो चलिए इसको भी समझ लेते हैं। तो पहला डिफरेंस है कि ड्रॉप वाइज कंडेंसेशन में जो कंडेंसेट होता है वो सरफेस को गीला नहीं करता बल्कि सरफेस में ड्रॉपलेट्स फॉर्म करता है, या फिर आप कह सकते हैं कि ड्रॉपलेट्स के रूप में इकट्ठा होता है। अब ये जो ड्रॉपलेट्स हैं ये ग्रो करते हैं, मतलब बड़े होते हैं, और एक टाइम के बाद ये ग्रेविटी की वजह से सरफेस से गिरना शुरू कर देते हैं और कॉन्टिन्यूस ये प्रोसेस होती रहती है। वहीं पर फिल्म वाइज कंडेंसेशन में जो कंडेंसेट होता है वो सरफेस को पूरी तरह से गीला कर देता है और कॉन्टिन्यूस फिल्म फॉर्म करता है जिसमें से हीट का ट्रांसफ़र होता है। अब दोस्तों इसमें क्या होता है ग्रेविटी की वजह से जो कंडेंसेट है वो सरफेस पर नीचे की ओर फ्लो करता है। और दूसरा डिफरेंस है कि ड्रॉप वाइज में हीट ट्रांसफ़र कॉफिशेंट बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि कंडक्शन मोड में हीट का फ्लो फिल्म के थ्रू नहीं होता। वहीं पर फिल्म वाइज में हीट ट्रांसफ़र कॉफिशेंट बहुत कम होता है, क्योंकि कंडक्शन मोड में हीट का फ्लो फिल्म के थ्रू होता है। और तीसरा डिफरेंस है कि ड्रॉप वाइज कंडेंसेशन ऑयली या फिर ग्रेसी सरफेस में देखा जाता है। आसान भाषा में कहूँ तो ड्रॉप वाइज कंडेंसेशन ऑयली या फिर ग्रेसी सरफेस पर होता है। वहीं पर फिल्म वाइज कंडेंसेशन स्मूथ और क्लीनिंग सरफेस में होता है। और चौथा डिफरेंस है कि ड्रॉप वाइज कंडेंसेशन को अचीव करना बहुत ही मुश्किल है, मतलब ड्रॉप वाइज कंडेंसेशन बड़े मुश्किलों से होता है। वहीं पर फिल्म वाइज कंडेंसेशन बड़े आसानी से हो जाता है। और पांचवा डिफरेंस है कि ड्रॉप वाइज कंडेंसेशन जो होता है वो अनस्टेबल है और इसे मेंटेन करना मुश्किल है और ये अनकॉमन है, इसलिए इंडस्ट्री में इसको हम अपने अनुसार नहीं कर सकते, या फिर आप कह सकते हैं कि इसे इंडस्ट्री में प्राप्त करना मुश्किल होता है। वहीं पर फिल्म वाइज कंडेंसेशन स्टेबल है और आसान है और ये कॉमन है, इसलिए इसको हम इंडस्ट्री में अपने अनुसार कर सकते हैं। और छठा डिफरेंस है कि ड्रॉप वाइज में ऐसा कोई भी मेथड नहीं है जिसकी हेल्प से हम फिल्म कॉफिशेंट का पहले से पता लगा सकते हैं। वहीं पर फिल्म वाइज में ऐसा मेथड है जिसकी हेल्प से हम फिल्म कॉफिशेंट का पहले से पता लगा सकते हैं। और सातवां डिफरेंस है कि ड्रॉप वाइज में हीट ट्रांसफ़र कॉफिशेंट और हीट ट्रांसफ़र रेट बहुत ज़्यादा होता है। वहीं पर फिल्म वाइज में हीट ट्रांसफ़र कॉफिशेंट और हीट ट्रांसफ़र रेट बहुत कम होता है। और इसी के साथ ये टॉपिक यहीं पर ख़त्म हुआ। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए यूज़फुल है, तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना। कुछ भी पूछना हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हो, मैं रिप्लाई कर दूंगा। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।